हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel M S study में। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Tense. Tense Tense को हिंदी में कहते हैं काल। Tense तीन प्रकार के होते हैं, पहला प्रेजेंट Tense, दूसरा पास्ट Tense, तीसरा फ्यूचर Tense. प्रेजेंट Tense को हिंदी में वर्तमान काल कहते हैं। पास्ट Tense को हिंदी में भूतकाल, भूतकाल यानी कि बीता हुआ कल। फ्यूचर Tense, फ्यूचर Tense को हिंदी में कहते हैं भविष्यकाल, भविष्यकाल यानी कि आने वाला कल। प्रेजेंट Tense, प्रेजेंट Tense चार प्रकार के होते हैं। प्रेजेंट Tense Kitne Prakar Ke Hote H? चार। पहला Present Indefinite Tense, दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense, तीसरा प्रेजेंट परफेक्ट Tense, चौथा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. कौन सा? Present perfect continuous tense. Present indefinite tense. Present indefinite tense की पहचान क्या होती है? जिन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि शब्द आते हैं उन्हें हम प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense कहते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense भी चार प्रकार के होते हैं। पहला असर्टिव या सिंपल सेंटेंस, साधारण वाक्य, नेगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य, इंटेरोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य, डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंस, प्रश्न। हम कैसे पहचानेंगे कि पहचानेंगे कि यह डबल इंटेरोगेटिव का सेंटेंस है? अगर सेंटेंस के बीच में क्यों, कब, क्या, कैसे, कौन, कौन सी, कौन सा, कहाँ आदि शब्द प्रयोग हो तो वह कौन सा सेंटेंस होगा? Double interrogative sentence. Sentence पांच प्रकार के होते हैं। वैसे ज़्यादातर तीन ही प्रकार के सेंटेंस का यूज किया जाता है, लेकिन सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। पहला अफर्मेटिव सेंटेंस, दूसरा इंटेरोगेटिव सेंटेंस, तीसरा इम्परेटिव सेंटेंस, चौथा ऑप्टेटिव सेंटेंस, पांचवा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।